जमू कश्मीर सिधारा 370 हटाने के वाद सूफी डेलेगेशन ने कई इलाखों में जायसा लिया डेलेगेशन में शामिल नसरुदीन चिष्टी ने यह भी कहा कि मुसल्मानों के रहने के लिए भारत सबसे बहतर देश है पाकिस्तान पीम इमरान खान द्वारा जिहा की बात कहना बेहत शर्मनाख है पाकिस्तान के दिल्चस्पी है तो उसे चीन और फिलिस्तीन में जाकर लड़ाई लड़ना चाहिए हमें पाकिस्तान के मश्वरे की जरुवत नहीं है चिष्टी ने कहा कि कश्टमीर में किसी भी तरहा के मानव अधिकारों का उलंगन नहीं किया गया है चिष्टी के मुताविक हम यहां इस्थानी लोकों से मिले और किसी भी व्यक्ती ने मानव अधिकारों का उलंगन होने की बात नहीं कही पाकिस्तान का प्रोपोगंडा जूटा था जमू कश्मीर से अनुछे 370 हाट आए जाने के बाद आतनकवादियों के साथ ही माहाल विगारने वाले आसमाजिक तत्वों का कम्मिनिकेशन डोकने के लिए सरकार द्वारा मुबाइल सेवा को प्रतिबंदित कर दिया गया था 79 दिन बाद घाटी के बंदिशों को राहत देते हुए सरकार ने पोस्पेट कनेक्शन की मुबाइल सेवा शुरू कर दी है हाला की फिलहाल नेट सेवा शुरू नहीं की गई है सोमवार तड़के बलीदपुर नगर में बिचलापुर महले में रहने वाले छोटु विशकर्मा के घर अचानक जोरदार धमाके के आवास सुनाई पड़ी धमाका इतना बड़ा था कि उसका मकान पूरी तरहा मलवे में तबदील हो गया जबकि आस पड़ोस के मकानों में दरारी पड़ गई दूसरी तरफ धमाके के आवास से पूरा महला घरों के बाहर आ गया दोस्त मकान से घायलों को एक एक कर निकालना शुरू किया वहीं पूलिस की टीम भी मौके पर पहुची और राहत वा बजावकारे शुरू किया हाथसे में मारे गए लोगों के शव निकाले जाने के बाद उन्हें पोस्त मार्टम के लिए मुहमदाबाद गोहनाव सामुदा एक अस्पताल भीजा गया वहीं गयलों को ततकाल एंबुलेंस से अस्पताल भीजा जहां कुछ की इस्तिती काफी नाजुब बनी हुई थी इस्थानिये लोगों के सहयोग से पुलिस मलवे में अन्य गयलों की तलाश कर रही थी पुलिस अधिकारियों ने बताया कि पूरी तरहां से संतुष्ट होने के बाद ही रहत और बजाव कारे रोका जाएगा केंदरी मंत्री प्यूश गोहल के हस्तक शेप के बाद सरकार और देश की व्यापारियों के बीच बास्चीस का सिलसिला शुरू हुआ है मंदी की आहट के चलते व्यापारियों की शीर संस्था Confederation of All India Traders ने सरकार पर दवा बनाया और सरकार को बताया कि फिलिपकार्ट और Amazon जैसी कंपनियों की वज़े से देश में मुबाइल ट्रेट खत्म हो गया है और FMCG भी खत्म होने की कगार पे है इन कंपनियों की वज़े से देश के व्यापारियों को बड़ा नुक्सान उठाना पड़ रहा है सरकार के साथ कोई बैठक में इन कंपनियों ने कहा कि गराग को डिसकाउंट ब्रांड दीता है वो नहीं हमारी यहां वाणेज मंत्राले में फ्लिपकार्ट और अमेजन दोनों के साथ में मीटिंग हुई और उस मीटिंग में हमने बहुत जोड़दार तरीके से देश के व्यापारियों का पक्ष रखका हमने यह कहा कि इन दो कंपनियों के होने से हमारे दिश के वियापारीं को बहुत नुक्सान हो रहा है हमारा मुबाइल ट्रेट नखबक। खतम ही हो गैं आझ मुबाइल खतम हुआ है कर Ф.M.C.G खतम होगा परसु कोई और ट्रेट खतम होगा और अगर ऐसा नहीं होता है तो व्यापारी देश में बड़े अंदोलन का मन बना रहे हैं। मन्दी के दौर में Confederation of All India Traders देश भर के व्यापारीयों को इखटा कर रही है। होकी खिराडियों की कार रैसलपूर के पास पेड़ से टकरा गई। टकर इती भीशन थी की होकी खिराड़यों की कार के परखच्च चोड़ गए और कार के अंदर बैटे तीन खिराड़यों ने मौके पर दम तोड़ दिया। इस थानी रों को जैसे हाथसे की सूचना मिली वो मौके पर दोड़े और घायलों को होशंगाबाद के नर्वदास्पताल पहुंचाया। जहां एक और घायल खिराड़ी ने दम तोड़ दिया। वें तीन अन्गी हालत गंभीर बताई जा रही है। ये सभी खिराड़ी होशंगाबाद में चलता है ध्यांचन नेशनल होकी ट्रॉफी में शामिल होने के लिए आ रहे थे। ऐसी जनकारी सामने आ रही है कि सभी अपने एक साथी का जनम दिन मनाने के लिए इटारसी आये थे और आज सुबह मैच खिलने के लिए होशंगाबाद जा रहे थे। तब ये हाथसा हो गया। मर्तकों की पैचान इंदौर के शेहनवास खान, इतारसी के आदर्श हरदुआ, जबलपुर के आशिशलाल और गौालियर के अनिकेट के रूप में हुई है। ये सबी मद्यपृदेश की होकी अकाडमी के खिला रही थे। मर्तकों की डैथ हो गई है। तीन घायल हैं अभी जिसमें दो की कंडिशन के बता रहे हैं। हम लोग देख रहे हैं कि जो घायल हैं हमका इलाज ठीक से हो जाए। मृतक हैं उनको देखने के लिए कि जो आगे की वस्ता हैं करेंगा। अभी जो उनके जानकारी लिए गायल हैं उसमें से दो एटारसी के हैं और एक गवालियर के हैं। और जो मिरतक हैं उसमें एक अंदौर जबलपूर गवालियर और एटारसी के हैं। पशासन की तरफ से हर संबब मदद इन खिलाडियों को दी जा रही है। यह सभी राश्टीश्टर के हौकी खिलाड़ी हैं। मुक्मंत्री कमलनात ने ट्विटकर दुरगटना में मरत खिलाड़ियों के परिवार के परती गहरी संविदना व्यक्त की है। जन संपर्कमंत्री पी सी शर्मा ने खिलाड़ियों की मौत पर दुख विक्त किया और कहा कि जो खिलाड़ी घायल हुए उनकी हर संबब मदद की जाएगी। किसी गाड़ी ने उनको ओवर्टेक किया और ओवर्टेक करते समय इनकी गाड़ी अन्बैलेंस होई और फेट से ठक्रा गई जिसमें तुरंद उनको डायल घंड्रेड ने अस्पिताल पहुचाया उस समय तको लोग उनकी सांसे चल रही थी कि वहां जाते जाते हैं चाल लोग दुनिया से चले गए और बाकी तीन लोग वहां सब्सक्राल में एड्मिटर के पुरा ट्रीटमेंट चल रहा है खेल एवम युवा कल्यान मंत्री जीतू पटवारी खोशंगाबाद पहुचे पटवारी ने कहा कि मुख मंत्री के निर्देश पर चुना प्रचार का दोरा रद करके यहां पहुचा हूँ नर्मदास पताल में सड़कदुर घटना में खायल खिलाडियों से मुलाकात की सभी मध्धिप्रदेश अकेडमी के वच्चे हैं बच्चों के परिजनों को मध्धिप्रदेश सरकार द्वारा आर्थिक मदद दी जाए की आपको बता दें कि NH69 पर खिलाडियों की कार रैसलपूर के पास पेड़ से ठकरा गई थी ठकर इतनी भीशन थी कि हौकी खिलाडियों की कार के पर खच्चे उड़ गए और कार के अंदर बैठे तिन खिलाडियों ने मौके पर ही दम तोर दिया और चार गंभी रूप से घ चारों खिलाड़ी होशंगाबाद पे चल रही थावर्चन ट्रॉफी में खेलने इतारसी से होशंगाबाद जा रहे थे चुकि एकेडमी के बच्चे थे हमारा दाइत्व है यूँ भी मद्रदेश के स्पोर्स में पहली बार सहयोग से इसा वेटना इतनी बड़ी हुई है हम सब दुखी हैं और मद्रदेश शाषन पूरा परिवार के गाहिल बच्चों के परिवार के और जो म्रतक बच्चे हमारे चले गए उनके साथ है मुख्यमंत्री जी हर द्रश्टी से इसमें आर्थिक सयोग की बात हो यह तो फरकार का दाइत्व है वो तो पूरा रहे गाई सोशल मीडिया प्लेट फॉर्म पर प्रधानमंती नर्यन मोदी के तीन करोड फॉलवर्स हो गए इसके साथ ही मोदी इस प्लेट फॉर्म पर फॉलो की जाने वारे दुनिया के सबसे लोक प्रीय निता बन गए है अब मोदी के इंस्टाग्राम पर अमरीकी राष्टपती डोनलाल ट्रम्प और पूर्व राष्टपती बराक ओबामा से ज़्यादा फॉल्वर्स हैं माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विट पर भी उनके 50.7 मिलियन फॉल्वर्स हैं ताजा आखणों के मताबिक प्रदानमंति नर्यन मोदी के इंस्टाग्राम एकाउंट ने 30 मिलियन फॉल्वर्स को पार कर लिया है ट्रम्प के इंस्टाग्राम पर 14.9 मिलियन फॉल्वर्स हैं वहीं पूर्व अमरीकी राष्टपती ओबामा भी मोदी से पीछे हैं हाला कि दुनिया सबसे ज़्यादा इंस्टाग्राम फॉल्वर्स वालों में मोदी अभी पीछे हैं इस मामले में अभीनेता और अभीनेत्री हैं सबसे आगे हैं आभीनेत्री किम कारदेशन 149 मिलियन यूजर्स के साथ टॉप पर हैं उसके बाद काईली जैनर हैं जिनके 148 मिलियन फॉल्वर्स हैं पूर्टगाली फुटवॉल इस्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो के 186 मिलियन फॉल्वर्स हैं पिये मोदी ने 23 जुलाई 2019 को इस्टारग्राम पर एक कोस्ट की थी जो जवर्दस चर्चा में रही पिये मोदी इस तस्वीर में एक छोटे बच्चे के साथ खेलते नजर आ रहे हैं बाद में पतर चला कि वह भाजपा सांसत सत्नारन जटिया की पोती है जटिया अपने ब ये दर्द उनकी जुवान पर आ ही जाता है सिंध्या ने कहा कि लोग सभाचुनाव के नतीजे से दिल में दुख है पर मैं छेतर के लिए अपना काम करता रहूँगा मेरी जितनी हैसियत है उतना काम कर रहा हूँ बस इतना कह सकता हूँ कि आप लोग मुझ में कुछ कमी न सक्ष इस सीट से चुनाव हारा है वो लगातार तीन बार इस सीट से चुनाव जीते थे नतीजे आये हैं उससे प्रदय में चोट तो है पर संबंध भी है और इसलिए चाय अशोक निगर में जब अतिवरिष्टी और बाड की सिती उत्पन हुई ये घटना यहां घटी हो सिंध्या ने खुले में सौच के नाम पर दो दलित बच्चों की पीट पीट कर हत्या की गई का दुख जताया और पीडित परिवारों को 50-50 लाग का मौवजा देने की मांगी इस संबन में उन्होंने मुख्यमंतरी कवलनाथ को चिट्थी भी लिखी है जिसमें उन्होंने पीडित परिवार को शिप्पूरी शहर में पक्का मकान बिना कर देने की मांग की है इसके अलावा दोशियों के खिलाब फास्ट्रेक कोट में मामला चलाने की भी बात कही खुद सिंध्या ने भी पीडित परिवारों को 5-5 लाख की आर्थित मदद देने का वादा किया है बेला डिला को आस्था का विशे बता कर विरोध की मशाल जलाई गई थी जो धीरे धीरे सब शांत हो गई आश्चर्य जनक रूप से कॉंग्रेस ने भी विरोध करना बंद कर दिया इसके पीचे का कारण अडानी की ताकत बताई जा रही है जो एक-एकर सभी विरोधियों को प्रभावित कर दी गई मगर इसे बाद भी जोगी कॉंग्रेस के अजी जोगी और अमिज जोगी ने इसका विरोध करना बंद नहीं किया अमिज जोगी ने तो मुख्यमंत्री पर अडानी के हाँ तो बिकने तक क्या रोब लगा दिये बेला जीला के इस लोह पहाडी को नंदराज परवत भी कहा जाता है नंदराज आदिवासियों के देवता कहे जाते हैं जिनका की इस परवत परनिवास है इसी आस्था का हवाला देखकर अडानी की घिरावंदी की जा रही थी बरतमान में इस्थानिया अदिवासियों और जोगी कॉंग्रेस के अलावा और कोई भी इस विरोध के लिए मुखर नहीं है कहा ये भी जा रहा है कि अडानी के विरोध में मुखर होने के कारण ही इस सरकार में करें, समझ में आ रहा है कि कौन आदिवासियों का हिटेश है, आदिवासियों के तस्तरवासियों के हग की जल जंगल जमीन को बंद कमरों में बड़े बड़े द्योगपतियों को निलाम किया जा रहा है, और जब मैंने इस पर प्रश्ट पूछा, तो मुझको हर्दा जिले के टिमरनी ठाना छेतर में वहां चेकिंग के दोरान कोख्याद बदमाश अब्बास खान उर्फ चंदू निवासी टिमरनी ने पुलिस ते गरफतार कर लिया है, चंदू पर हत्या सेंधमारी जैसे का यारोप थे, चेकिंग के दोरान चंदू के कबजे से बा चंदू अपना नाम बताया, इसकी मोटर साइटी पर संदिद नमबर अप्लिट लगी हुए थे, जिसके आदार पे उसके सक होने को उसकी तलासी लेए, तलासी के दौरान उसकी पाहें तरग की जेमें एक बाराबोर का देशी करता, और दाहें तरग की जेमें दो जिंदा दो करता करती की लेए, डोरी चॉड़ी लेए, जिसके फाली अपना उसके सकी पाहें टौर साइटी अ को उसके सकी पाहें जब पुलिस ने पूश्टाश की तो उसने बताया कि करीद डेड़ दो महा पहले बूंदी जिला खंडवा के बाजार की मोबाइल दुकान से अपने साथी राहुल निवासी और अंगबाद एवं मीराबाई निवासी नादेड के साथ रात में शटर के ताले तोड़ कर नग का आरोब भी है फिलहाल वो अपने साथियों के साथ टिम्रनी हर्दा खंडवा महराश्ट्र में आप राधे गदिवीद्यों में सक्रिये हैं बोपाल इस्थित कोलार इलाके में सूने मकान में चोरी की वारदात आम बात है ताजा मामले में कोलार रोड इस्थित एक घर के सामने से चोड दिन दाहरे बुलेट चुरा कर ले गए बदमाशों की एक करतूत सी सी टीवी कैमरे में कैद हो गई पुलिस ने मामले में केस दर्ज कर लिया है और चोरों की तलाश शुरू कर दिया है चांदकारी के नुसार महाबरी नगर कुलार रोड निवासी गौरा प बुलेट चुराते हुए नजर आए प्रगया की मौत की खबर से उसके परीजन परिशान हो गए थे क्योंकि उनके परिवार में किसी के भी पास पासपोर्ट नहीं था जिससे प्रग्या पालिवाल का शव लाने में दिक्कत आ रही थी जिससे नगर के जन प्रतनेदी और युवाउ ने सोशल मीडिया पर एक मुहिम चलाई उसके बाद विदेश मंतरी और MP सरकार की मदद से प्रग्या का शव भारत आ सका प्रग्या का शव जैसे उसक में उसके भाई ने मुखागने दी बैंगलूरू की एक कंपनी में काम कर रही चतरपूर की पग्या पालिवाल की थाइलांड के फुकेट शहर में स्टाड़क हाथसे में मौत होई थी वह बैंगलूर से कॉंफेंस में शामिल होने के लिए थाइलेंड गई ती इस पूरे म सामले में एक दिक्कत ये भी सामने आई कि परिवार के किसी भी सदस के पास पासपोर्ट नहीं था जिससे वे बेटी के शब को थाइलेंड से लाने के लिए परशान हो रहे थे बरफानी धाम आश्रम में मापाताल बहरवी मंदर प्रांगण में आज 30,000 से अधिक लोगों ने जड़ी बूटी युक्त खीर ग्रैन की शिवलिंग के आकार में निर्मित विशाल काय मंदर के गर्प ग्रैमें मापाताल बहरवी की मूर्ती स्थापे थे मद भाग में 10 महाविद्या और उपर के भाग में 12 योते लोगों की इस्थापना की गई है शरत पुनियमा के अफसर पर मंदर प्रांगण में विगत 20 वर्षों से जड़ी बूटी युक्त खीर का वितरन किया जा रहा है आज भी 30,000 से जड़ा लोग जड़ी बूटी युक्त खीर को प्राप्त करने के लिए वहाँ पहुंचे थे और वहाँ चले भजन किर्तन के बाद उन्होंने खीर को गर्ण किया सुबह 4 बजे से प्रसाथ के रूट में इस खीर का वितरन किया गया इस खीर के सेवन से बीमारिया मनों से दूर रहती है 36 गड़ के अलावा महराष्ट, और इसा, पशिमंगाल, मद्दप्रदेश से लोग खीर गर्ण करने के लिए पहुंचते हैं इस जड़ी बूटी युक्ते खीर से दमा, अस्तमा, सांच जैसी बीमारी से गर्शित लोगों को सबसे ज़्यादा लाव होता है शरत तोने कमा के पावन पर उपर हम प्रसाद जो हैक्षिर प्रसाद उसमें और सद्धी जड़ी बूटी कर दमा, स्वास के मर्यों को बित्रित करते हैं कुछ वर्सों से लगवग 20 से 25 हजार लोग और सद्धी युक्त प्रसाद राप्त करके और लाव लेते हैं सेल्फी लेना भी एक आर्ट है, छिनवारा में मुखमनती कमलनाथ सेल्फी पॉइंट पर पहुँचे और अपनी सेल्फी ली जहां सीम कमलनाथ खुद को कैमरे में कैट कर रहे थे, वहीं मौके पर खड़े कुछ लोगों ने ऐसा करते हुए उनकी तस्वीरें खेश ली छिनवारा में नगर निगम कमिशनर इच्छत गरपाले की कोशिश के चलते हैं ये सेल्फी पॉइंट बनाया गया है, जहां लोग आकर सेल्फी ले रहे हैं, मुखमनती भी आज यहां खुद कैमरे में कैट करने से रोक नहीं पाए इससे पहले रवीवार को मुखमनती कमना जिला कॉंगरेस की संगठा उत्माच बैठक में पहुंचे थे, जहां उन्होंने साफ किया था कि अब तक प्रदेश में 20 लाग किसानों का कर्ज माफ हो चुका है, अकेले चिनवारा जिले में एक लाग सी ज्यादा किसानों को कर् चिंता जदाई से नकसलवादियों के गड़ ता, जोपड़ी से महलो ता, थेलों से मेलो ता, पक्दंडियों से सडकों ता, गाउं से शेहरो ता, व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से कूट मीती ता, दखन न्यूज, आपके हत्ता आप देख रहे हैं दखन न्यूज